हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे प्रिंसेस कट लहंगे की ब्लाउज की कटिंग और सिलाई। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर गले पर भी एम्ब्रॉयडरी दिया हुआ है और नीचे की साइड भी बॉर्डर दिया हुआ है। तो इस टाइप का अगर आपको net wala lehenga ka blouse बनाना हो तो आप किस तरह से कटिंग करेंगे कि इसका गला का शेप एकदम अच्छे से आप सेट कर पाएंगे। इसी चीज़ को मैं इस वीडियो में एकदम अच्छे से समझाई हूँ, इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहिए और कुछ नया सीखिए। सबसे पहले हम अस्तर को लेंगे और अस्तर को अपने साइज के हिसाब से डबल फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैं इसको 36 साइज में बना रही हूँ, आप अपने साइज के हिसाब से कीजिएगा। यहाँ पर सबसे पहले हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। बैक पार्ट की रेडी लेंथ हमें रखनी है साढ़े चौदह इंच, तो इसमें आपको कितना बढ़ाना है, एक इंच बढ़ा लेना है। तो मैं यहाँ पे साढ़े पंद्रह इंच में मार्जिन के साथ इसका लंबाई ले रही हूँ। तो आपको जितना भी लंबाई रखना है उसमें एक इंच प्लस कर लेना है बैक पार्ट के लिए। अब यहाँ पे गले की चौड़ाई को चेक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गला, गला का जो चौड़ाई है यहाँ पे साढ़े छः इंच में आ रहा है, यानी सात इंच में लगभग आ रहा है। और जो इसका टोटल लेंथ है साढ़े चौदह आ रहा है, जितना मैंने रखा है। देखिए यहाँ पे मैं साढ़े चौदह इंच रेडी लेंथ रखी हूँ और एक इंच बढ़ा के मार्जिन के लिए ली हूँ। यहाँ से गले की चौड़ाई साढ़े तीन इंच ले लेंगे और टोटल साढ़े छः इंच में हम शोल्डर की चौड़ाई ले लेंगे। साढ़े छः इंच आर्म होल की लंबाई भी यहाँ पर आपको लेना है, जितना शोल्डर लेना है उतना आर्म होल की लंबाई लेना है। इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, सीने का चौथाई भाग नौ इंच और दो इंच मार्जिन ले लेंगे। आपको शोल्डर की चौड़ाई साढ़े छः इंच से ज़्यादा नहीं लेना है। अगर ज़्यादा फैला हुआ गला है तो उसको आपको थोड़ा सा गले को बीच से दबा के कवर कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, आधा इंच हम शोल्डर को डाउन कर लेंगे यहाँ से और नीचे की साइड कमर का चौथाई भाग आठ इंच और एक इंच कमर का प्लेट का साइड में दो इंच मार्जिन। अब देखिए फ्रेंड्स, बैक पार्ट की जो मार्किंग होती है कंप्लीट हो गई है और इसकी कटिंग हम कर लेंगे। बैक पार्ट को कट करने के बाद से अब देखिए आगे के पल्ले को कट करने के लिए आपको क्या करना है, कपड़ा को बढ़ा के फोल्ड कर लेना है, क्योंकि जो फ्रंट पार्ट है यानी आगे का जो पल्ला है उसमें हम प्रिंसेस कट डालेंगे तो उसमें आपको चौड़ाई में ज़्यादा कपड़ा चाहिए होता है। अब बैक पार्ट को देखिए, इसके ऊपर हम अच्छे से सेट कर लिए हैं। फोल्डेड साइड दोनों का एक तरफ होना चाहिए। लंबाई में हम आधा इंच बढ़ा लेंगे। कितना बढ़ा लेंगे, आधा इंच बढ़ा लेंगे प्रिंसेस कट वाले पार्ट के लिए। और यहाँ पे आर्म होल साइड से एक इंच और नीचे के साइड यानी कमर के साइड से आपको डेढ़ इंच बढ़ा लेना है चौड़ाई को। बाकी देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम इसको लाइन को सीधा कर लेंगे और आर्म होल की जो गोलाई है ना, बिल्कुल सेम यहाँ से हम मार्क कर लेंगे। मैं इसे साइड में चैन वाला बना रही हूँ, इसलिए हुकाई के पट्टी के लिए किसी भी साइड आपको मार्जिन नहीं लेना है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मार्किंग हम फ्रंट पार्ट की भी कर लिए हैं और इसके ऊपर हम इसको कट कर लेंगे। आप किसी भी साइज का बना रहे हो, बस आपको बैक पार्ट को रखना है लंबाई में आधा इंच और आर्म होल के साइड एक इंच और कमर के साइड डेढ़ इंच बस आपको बढ़ाना है, बाकी सेम रहेगा। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, चार कोर में फिर से एक बॉक्स रेडी कर लेंगे और बॉक्स को रेडी करने के बाद से यहाँ से देखिए गले की चौड़ाई साढ़े तीन इंच ले लेंगे और लंबाई यहाँ पे मैं सात इंच में ले रही हूँ। आप अपने पसंद के हिसाब से लीजिएगा, जिस साइज का आपका एम्ब्रॉयडरी वाला गला दिया होगा उसके साइज का। अब यहाँ पे टक्स पॉइंट निकालेंगे तो छत्तीस साइज में टक्स पॉइंट ले रही हूँ, दस इंच में दो। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, बंद भाग के तरफ से यहाँ पे चार इंच पे इसकी चौड़ाई लेनी है, यहाँ से हमें कट करना है तो चार इंच ले लेंगे और ऊपर से दस इंच में दो पॉइंट कम ले लेंगे छत्तीस साइज में। अब नीचे की साइड साढ़े तीन इंच ले लेंगे और यहाँ पे दो इंच में दो पॉइंट कम ले लेंगे यहाँ पे कट में सेफ डालने के लिए। अब देखिए जहाँ आर्म होल का कोना है वहां से नीचे तक इस लाइन को राउंड शेप देते हुए मिला लेंगे और जहाँ पे टक्स पॉइंट है वहां से हल्का सा राउंड देते हुए जो दो इंच दो पॉइंट कम के दूरी पर मार्क किए थे उसमें मिलाएंगे। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, डेढ़ इंच आपको बिल्कुल स्ट्रेट लेना है यहाँ से, यानी बिल्कुल सीधा लेना है डेढ़ इंच। उसके बाद से आपको घुमाव देना है। अब देखिए आर्म होल साइड से हम आधा इंच कपड़े को छांट लेंगे ताकि इसका जो साइड का फिटिंग है वो लटके ना। अब देखिए इस तरह से इसको हम कट कर लेंगे। अगर आप दूसरे साइज का प्रिंसेस कट सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कीजिए या फिर मेरे चैनल पे जाके देखिए, बहुत सारा प्रिंसेस कट का वीडियो आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अब हम मेन कपड़े की कटिंग करेंगे। यहाँ पर आपको ध्यान देना है, देखिए इसको बीच से फोल्ड करेंगे, आपको फोल्डिंग एकदम बीच से लगानी है। देखिए गला का जो शेप है ना, दोनों एक पर आना चाहिए। बीच से फोल्ड करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर आपको एक बार गले की लंबाई को क्लियर कर लेना है। तो मैं यहाँ से सात इंच रेडी लेंथ रख रही हूँ, तो सात इंच में मार्किंग करके इस लाइन को सीधा कर लूंगी। उसके नीचे ही आपको अस्तर वाले पार्ट को रखना है, यानी बिल्कुल उसके बराबर से आपको मिला के रख लेना है। और अब हम देखिए साइड में जो इसका साइड का पार्ट होता है प्रिंसेस कट का, उसको रख लेंगे और चारों तरफ से मेन कपड़े की कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ से मैं बीच से कट कर ले रही हूँ और इसमें आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा ले सकते हैं, बाद में उसको हम छांट के निकाल देंगे मेन कपड़े में का।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कटिंग हम कर लिए हैं और कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। मैं आपको इसकी सिलाई करके बताती हूँ। तो देखिए सबसे पहले हम ना जो, जो प्रिंसेस कट का सेंटर पार्ट होता है उसको लेंगे, जिसमें हमारा नेक होता है। देखिए दोनों में बीच बीच में कट लगा लेना है। मेन कपड़े में भी बीच में आपको कट लगा लेना है दोनों साइड, ताकि सेंटर का हमें पता चल सके। अब देखिए नेट वाले पार्ट को हम सीधे साइड से रखे हैं और इसी के सीधे साइड आपको अस्तर वाले पार्ट को एकदम बीच से दोनों साइड से मिला के रखना है और एकदम बीच में एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे। कच्ची सिलाई लगाने से फ्रेंड्स किसी भी साइड आपका जो गला है ना तिरछा नहीं होगा, एकदम बीच में आपका दोनों कपड़ा सेट हो जाएगा। अब हम इसको उल्टा कर लेंगे। देखिए इस तरह से हम पलट लिए हैं और जिस साइड हमारा नेट वाला मेन कपड़ा है उस साइड हम आ गए हैं। साइड से आपको क्या करना है, एक चाप के दूरी पर या फिर आप बिल्कुल एम्ब्रॉयडरी को चिपका करके सुई चला सकते हैं। अगर आपका गला ज़्यादा चौड़ा है तो एक चाप की दूरी पर चलाइए और गला अगर आपके साइज का है तो बिल्कुल एम्ब्रॉयडरी में आपको चिपका करके सुई चलानी है। इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, गले के पूरे राउंड को हम स्टिच कर लिए हैं और यहाँ से एक चाप कपड़ा मार्जिन में छोड़ते हुए बाकी कपड़े को यहाँ से हम कट कर लेंगे। कट करने के बाद से देखिए पूरे गले में आपको छोटा छोटा कट लगा लेना है और कट लगाने के बाद से फ्रेंड्स देखिए अब हम अस्तर वाले पार्ट को बाहर के साइड कर लेंगे और इसके ऊपर एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे ताकि गला हमारा आसानी से अंदर के साइड फोल्ड हो जाए। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अब हम बीच में जो थोड़ा सा धागा था उसको हम कट कर रहे हैं। जहाँ कोना है वहाँ पर धागा हम थोड़ा सा बढ़ा के मशीन को लिए थे। अब देखिए फ्रेंड्स, इसको हम पलट लिए हैं अस्तर वाले पार्ट को और अब गले के ऊपर आपको फिनिशिंग की सिलाई लगानी है। यहाँ पे देखिए एकदम फिनिशिंग के साथ आपको गले के ऊपर सिलाई लगानी है। अब आपको पूरे अस्तर के किनारे को सिलाई लगा करके मेन कपड़े के साथ सेट कर लेना है। अब इसके बाद से देखिए फ्रेंड्स, पूरे किनारे को सिलने के बाद से अब हम जो भी एक्स्ट्रा पार्ट दिख रहा है नेट वाले कपड़े में का उसको हम कट कर लेंगे, क्योंकि जो मेन कटिंग होती है वो हम अस्तर के ऊपर ही करते हैं। तो अस्तर के बाहर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा दिखे उसको आपको कट करके क्लीन कर लेना है। अब साइड का जो प्रिंसेस कट का पार्ट है ना उसको भी हम सिलाई लगा करके अस्तर से ज्वाइंट कर लिए हैं और इसमें का भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम क्लीन कर लिए हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर आप नीचे कमर के नीचे के साइड बॉर्डर है ना तो इस टाइप का प्रिंसेस कट वाला ब्लाउज है तो आपको नीचे से कभी भी प्रिंसेस कट को नीचे से ही जोड़ना है, क्योंकि अगर आप ऊपर से जोड़ते आएंगे तो जो आपका बॉर्डर है ना उसका लेवल ऊपर नीचे हो सकता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि नीचे की साइड से दोनों का बॉर्डर एकदम बराबर से मिला लेना है और उसके बाद से प्रिंसेस कट वाले पार्ट को ज्वाइंट करना है।
यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, एक साइड का मैं ज्वाइंट कर ली हूँ और सेम आइडिया से आपको दूसरी साइड का भी ज्वाइंट कर लेना है। यहाँ पे देखिए इसको लेंगे और इसको भी देखिए फ्रेंड्स हम नीचे की साइड से ही ज्वाइंट कर रहे हैं ताकि हमारा बॉर्डर ऊपर नीचे ना हो। किसी भी पार्ट को ज़्यादा खींचना है फिर ज़्यादा लूजिंग नहीं देना है, आपको अच्छे से मिला के रखना है। जो पार्ट थोड़ा सा बड़ा हो रहा है उसको थोड़ा सा लूज कर दीजिए, जो छोटा हो रहा है उसको हल्का हल्का खींचते हुए ज्वाइंट कर लीजिए, छोटा बड़ा नहीं होगा। एक चाप छोटा बड़ा होता है तो उसको हम कट करके क्लीन कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड हम बहुत ही इजीली ज्वाइंट कर लिए और नीचे का बॉर्डर आप देख सकते हैं एकदम सेम आया है। अब देखिए साइड से थोड़ा सा कपड़ा हम कट कर लेंगे, यानी थोड़ा सा ऊपर नीचे जो हुआ है उसको क्लीन कर लेंगे। और क्लीन करने के बाद से यहाँ पर हम कमर पट्टी ज्वाइंट कर रहे हैं, कॉटन वाली पट्टी है, दो इंच चौड़ी। अब देखिए फ्रेंड्स, पट्टी को बाहर की साइड करेंगे और इसके ऊपर एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे देखिए डबल फोल्ड करते हुए यहाँ पर हम कच्ची सिलाई से इसको सेट करेंगे, क्योंकि तुरपाई के बाद से हम इसे निकाल देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा फ्रंट पार्ट कंप्लीट होता है और आप देख सकते हैं बहुत ही फिनिशिंग के साथ रेडी हुआ है। तो मैं उम्मीद करती हूँ समझाने का तरीका पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर।